नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सबका फिर से दिल से स्वागत है। paras defence की तरफ से आज सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो प्लीज़ पूरा देखना, एक भी पार्ट मिस ना करना। और इससे पहले यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि ये आपके दोस्त का ही तो चैनल है। paras defence में दोस्तों आज लगातार पांचवें दिन की लोअर सर्किट लगी है। अब क्या होगा, सबसे बड़ा सवाल, अब क्या होगा? तो दोस्तों paras defence में अब देखा जाए तो आज की वॉल्यूम के मुताबिक हम मैथमेटिक्स को स्टडी करें तो पारस में अब लोअर सर्किट का सिलसिला जारी ही रहने वाला है। तो प्लीज़ अपना जितना प्रॉफिट है उसे बुक करने में ही समझदारी है। दोस्तों paras defence के मार्केट डेप्थ को देख के हम एक बात तो पक्का तय कर सकते हैं कि paras defence की मार्केट डेप्थ में सेलर कितने ज़्यादा आए हैं। आज दोस्तों 15 लाख से भी ज़्यादा paras defence स्टॉक सेल में आ चुका था, लेकिन वॉल्यूम कम होने की वजह से लोअर सर्किट लग ही गई। और आज की अभी के मुताबिक दोस्तों केवल 10,000 ही बायर खुलकर सामने आए हैं और इसके सामने दोस्तों 15 लाख से भी ज़्यादा सेलर। तो आप एक बात तो तय कर, कर सकते हैं कि आने वाले वक्त में ये 15 लाख जो स्टॉक है वो सेल होने ही वाले हैं। और ऐसे ही चला तो पारस में दोस्तों आने वाले हफ्ते में भी लोअर सर्किट का सिलसिला जारी रहेगा। इस हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों प्लीज़ अभी से ही paras defence को स्क्वायर अप करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि यही समय है अब ज़्यादा लॉस ना पाने का, क्योंकि paras defence में जिस तरह से पहले हमें प्रॉफिट हुआ था वो अब कम होता जा रहा है और आने वाले वक्त में ऐसा ही चलता रहा तो paras defence ने आपको जैसे प्रॉफिट दिया था वो आप नहीं ले पाएंगे। दोस्तों paras defence में ही नहीं लेकिन पूरे मार्केट में अभी क्रैश का सिलसिला जारी है और एक क्रैश का सिलसिला कब तक जारी रहेगा ये किसी को भी पता नहीं। दोस्तों कोई भी कितना भी बड़ा रिसर्चर हो वो जो दावा करता है वो कभी सच नहीं होता, क्योंकि मार्केट का पूरा कंट्रोल इन्वेस्टर के हाथ में होता है और इन्वेस्टर के दिमाग में क्या चलता है ये किसी को भी पता नहीं होता। तो दोस्तों यूट्यूब पे जितने भी यूट्यूबर हैं और वो अपना ओपिनियन बता रहे हैं कि पारस में ऐसा होगा, स्टॉक मार्केट में ऐसा होगा, तो दोस्तों इससे भावुक मत हो। आपका डिसीजन आपको ही लेना पड़ेगा, क्योंकि आने वाले वक्त में किसी के दिमाग में क्या चलेगा किसी को भी पता नहीं चलता। एक आपको कोई भी यूट्यूबर नहीं बताएगा। तो मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करता हूँ दोस्तों, किसी के भी वीडियो को देख के किसी की भी टिप लेके अपना इन्वेस्टमेंट मत करिए, क्योंकि आने वाले वक्त में आप बहुत ही लॉस कर सकते हैं।
इसके साथ दोस्तों एक बात और मैं आपको कहना चाहता हूँ कि स्टॉक मार्केट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें प्रॉफिट के साथ लॉस भी सहना पड़ता है। तो दोस्तों यदि आपके पास कुछ पैसा सरप्लस है तभी ही वो ही पैसा आप स्टॉक मार्केट में लगाए। प्लीज़ दोस्तों किसी के पास से उधार लेके स्टॉक मार्केट में पैसा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि आप बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। दोस्तों ये बात मैं मेरी चैनल पे आज क्यों बता रहा हूँ, इसके पीछे का भी एक रीज़न है। दोस्तों कल मेरे एक दोस्त का फ़ोन मुझ पर आया और उसने मुझे पूछा कि दोस्त paras defence में अब क्या करना होगा। तो मैंने उसको स्पष्ट बोला कि paras defence में आपके दिमाग में जो चल रहा है वही करो, क्योंकि दूसरों की सलाह से स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं किया जा सकता। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।